हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, इस महीने से बहुत सारी उम्मीदें थी और आपको अभी भी रखनी चाहिए, लेकिन जिस हिसाब से कुछ ऐसी न्यूज़ निकल के आ जाती है जिस पे आपका कंट्रोल नहीं होता, तो उसकी वजह से हमें कुछ टेम्परेरी पैनिक देखने को मिलता है। और इस टाइम पे bitcoin के अंदर हमें वही देखने को मिल रहा है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात क्या है जो कहीं ना कहीं हमें समझनी चाहिए, bitcoin 15,000 से 30,000 डॉलर चला गया और इस टाइम पे लगभग 27,000 डॉलर के आसपास चल रहा है। लेकिन ये जो ऑल्ट COINS हैं, bitcoin की डोमिनेंस बढ़ रही है, लेकिन जो ऑल्ट COINS हैं वो अपने जो लो थे उसको टेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर bitcoin के अंदर शॉर्ट टर्म में क्या लगता है, लेकिन अगर आप पीछे की पिक्चर नहीं देख पा रहे हो तो मैं कोशिश करूंगा कि आज भी आपके साथ में मैं एक दो ऐसी इंफॉर्मेशन, एक ऐसे चार्ट लेके आया हूं जो कहीं ना कहीं यही बता रहे हैं कि उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। जैसे ही मार्केट ऐसे ऊपर नीचे होती है, कई 10,000 वाले, कई 15,000 दोबारे बॉटम बनाएगा, कई लोग ज़ीरो बोलना शुरू कर देंगे। लेकिन यही तो मज़ा है, यही तो ऊपर नीचे नहीं होगा तो शॉर्ट टर्म वाले पैसा कैसे कमाएंगे। और यहाँ पर जहाँ से चले थे अक्टूबर के अंदर वहीं आ गए हैं। तो क्या लगता है bitcoin का? तो मेरे पास में कुछ इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन चार्ट्स हैं, वो मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। लेकिन इम्पॉर्टेंटली, और जो बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं 4-5 कॉइन के बारे में, इथीरियम को लेके खासकर लोग पूछ रहे हैं कि भैया क्या ये और क्रैश करेगा। अब वो क्या न्यूज़ थी और इसकी वजह से हमें थोड़ा प्रेशर तो देखने को मिला, लेकिन इन्फॉर्मेशन होती कुछ और है, बताई कुछ और जाती है, निकल के कुछ और आता है और इस चीज़ के अंदर आम आदमी उलझ के रह जाता है। तो इथीरियम का क्या लगता है, डॉट अपने लो को टेस्ट कर रहा है उसका क्या लगता है, डॉट का क्या लगता है, मैटिक का क्या लगता है और Cardano ADA का क्या लगता है, इस वीडियो के अंदर हम अच्छे से समझाने और कवर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम रियलाइज़ नहीं कर पाते और उसको आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो और हमारा काम है इन्फॉर्मेशन शेयर करने का, जो हम करते रहेंगे। उम्मीद करूंगा अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। लेकिन यहाँ पे bitcoin आप कह लीजिए कि हम 26,500 डॉलर दोबारा देख लिया, लगभग 28,000 डॉलर देखने के बाद। अब सबके यही सवाल निकल के आने शुरू हो जाते हैं, क्या ये 25,000 डॉलर आएगा?
अगर ये पच्चीस हज़ार डॉलर आएगा ना तो यहाँ पर समझ लीजिएगा एक अपॉर्चुनिटी होगी। पच्चीस हज़ार डॉलर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ही, और आपको पता ही है कि जैसा हम एक्सपेक्ट करते हैं अगर उस लेवल पे आए तो एक पैसा बनाया जा सकता है। मैं स्टोरी से शुरुआत करता हूँ, आप थोड़ा सा इस चीज़ को समझ समझ पाओगे। जब भी ये क्रैश होते हैं वो क्या होते हैं। अब कई लोग इन क्रैश के अंदर पैसा कमाते हैं। पच्चीस हज़ार डॉलर जब पिछली बार आया था, हमने बोला एंट्री बनाओ एंट्री बनाओ। अब अट्ठाईस हज़ार डॉलर, तीन हज़ार डॉलर का डिफरेंस एक अच्छा खासा अमाउंट होता है। अगर आप मान लो स्पॉट में भी कर रहे हो तो तीन हज़ार डॉलर यानी कि मोटा मोटा दो लाख से तीन, दो ढाई लाख से ऊपर होता है। तो यहाँ पर मेरे पास अगर मैं बात करता हूँ, चलो एक स्टोरी सुनाता हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है, माफ़ कीजिएगा, थोड़ा रिलेट करना पड़ता है, चीज़ों को समझाना पड़ता है ताकि आप ओवरऑल पिक्चर को समझ पाओ। यहाँ पर जब ये क्रैश होते हैं, हम एक स्टोरी मैंने अभी रिसेंटली सुनी थी और मुझे लगा आपके साथ में शेयर करनी चाहिए। एक आदमी होता है, वो बहुत तपस्या करता है और गुरुजी को अपने प्रसन्न करता है, और जब गुरुजी बोलते हैं वरदान मांगो, तो गुरुजी से वो बोलता है कि मेरे को कुछ ऐसी चीज़ दे दो जिसको मैं कहीं पे भी लगाऊं वो सोने की हो जाए। गुरुजी कहते हैं तथास्तु। अब गुरुजी ने तो दे दिया आशीर्वाद, लेकिन गुरुजी एक कंडीशन लगा देते हैं कि भैया वो पत्थर तुझे नदी के किनारे मिलेगा और वो गर्म होगा, हथेली पे रखोगे तो वो आपको गर्म महसूस होगा और वो आपको ढूंढना पड़ेगा, इतनी मेहनत आपको यहाँ करनी पड़ेगी। अब वो आदमी कहता है कि ठीक है गुरुजी, आपने इतना कर दिया, वो पत्थर तो मैं ढूंढ ही लूंगा, नदी के किनारे आपने बोल दिया, हथेली पे रख के देखूंगा गर्म होगा। तो वो भैया पहले दिन तो बड़ा जोश में रहता है और जो भी उसको पत्थर आता है उसको अगर गर्म महसूस नहीं होता है तो वो नदी के अंदर फेंक देता है। एक दिन बीता, दो दिन बीता, चार दिन बीते, पांच दिन बीते, एक महीना बीता, दो महीना बीता, चार पांच महीने ऐसे ऐसे बीत गए, लेकिन उसको वो पत्थर नहीं मिला। वो उठाता नदी में के पास किनारे से पत्थर और नदी में फेंक देता। एक दिन कुछ टाइम जब गुजरने के बाद ये इसकी आदत बन गई कि वो उठाता फेंक देता, उठाता फेंक देता, महसूस ही होना बंद हो गया। अब यहां पर समझने की बात क्या है, उसी कुछ टाइम के बाद में उसको वो पत्थर मिला, उसको हाथ हथेली में गर्म भी लगा, लेकिन उसने फेंक दिया और फिर उसने अपना सर पकड़ लिया, अरे भैया मैंने ये क्या कर दिया, मेरे हाथ में तो पत्थर आया था और मैंने उसको भी नदी में फेंक दिया जो हर चीज़ को सोना बना सकता था। अब यहाँ पर आपको समझने की बात क्या है, मार्केट ऐसे क्रैश करती हैं। अब हम इसको या तो प्रॉफिट बना लें या वही करते रहें कि भैया उठाएंगे फेंक देंगे, कुछ इमोशंस नहीं, कुछ रियलाइजेशन नहीं, कुछ अपॉर्चुनिटी नहीं देखनी। पंद्रह हज़ार पे कई लोगों ने यही चीज़ को, वो गर्म पत्थर को महसूस किया और हथौड़ा मार दिया। अब यहाँ पर कई लोगों ने वही सोचा होगा, उठाओ फेंको, दस हज़ार डॉलर आएगा, दस हज़ार डॉलर आएगा।
तो इन शॉर्ट ये सब बताने का आपको मतलब क्या है कि अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं लेकिन हम उसको रियलाइज़ नहीं कर पाते ना शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म वालों के लिए क्या ये अपॉर्चुनिटी नहीं है। उसके लिए मेरे पास में एक चार्ट है। सबसे पहले मैं उस चार्ट के साथ में शुरुआत करता हूँ और एक और इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा जो कहीं ना कहीं आंखें खोलती है कि भैया यहाँ पे खेल बड़ा है, हम नहीं समझ पा रहे हैं। अब यहाँ पर इस चीज़ को रियलाइज़ करने के लिए मेरे पास में एक और चार्ट है जिसको आप कह लीजिए गूसियान चैनल। ये चार्ट है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। आपको दिख रहा होगा एक सांप सा बना हुआ या आप एक बैंड दिख रहा होगा bitcoin के प्राइस के साथ में, उसके आसपास चल रहा है। एक मिडल लाइन है और एक ऊपर लाइन है ग्रीन और एक नीचे लाइन है। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर मैं इस चैनल को देखता हूँ कुछ पीरियड के लिए रेड दिखेगा आपको और फिर ये ग्रीन होता दिखता है। यानी कि जब बॉटम बनाता है bitcoin तो समझ लीजिए, या बेयर मार्केट के अंदर होता है तो हमें रेड चैनल दिखता है, नहीं तो जब मार्केट बुलिश होती है तो ये हमें ग्रीन चैनल के अंदर दिखता है। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं ये गूसियान चैनल की बात कर दूं, ये चीज़ें आपके काम आ सकती हैं। आपको एक्चुअल में ये बताता है कि पोटेंशियल का क्या है, कहाँ से हम क्या, किस मोमेंटम के अंदर हैं, किस रैली के अंदर हैं हम, क्या बेयर मार्केट के अंदर हैं, हम बुलिश मार्केट के अंदर हैं, ये इसको इंडिकेट करता है। और ये एक बड़े रिनॉन्ड मैथमेटिशियन है जिन्होंने ये चार्ट बनाया था या indicator बनाया था, जिसका नाम था कार्ल्स फ्राइडरिच गैस। अब गूसियान कह लीजिए या गस कह लीजिए, जो आपको बोलना है वो बोल लीजिए। इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है, बहुत सारे लोगों ने इस टाइम पे ये बोलना शुरू कर दिया अब तो मार्केट क्रैश करेगी और अच्छा खासा नीचे जा सकती है। लेकिन यहाँ पर अगर मैं इस चार्ट को कंसीडर करता हूँ, इस indicator को देखता हूँ, तो पिक्चर कुछ और ही दिखती है। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा, साइकिल होते हैं। Bitcoin हाल्विंग से पहले हमें जो है आप कह लीजिए bitcoin बॉटम बनाता है और bitcoin बॉटम के बाद हम एक बुल मार्केट के अंदर जाते हैं, जो हमें डेढ़ साल का वनवास देखा है। फिर वो दो ढाई साल हमें अच्छा खासा एक फल देता है और ढाई साल के अंदर लगभग 25 यानी कह लीजिए हाल्विंग के एक डेढ़ साल के बाद में हम bitcoin का टॉप बनाते देखते हैं। अब यही चीज़ हमें 2015 में देखने को मिली, bitcoin ने बॉटम किया, फिर 2017 के अंदर इसने पीक किया, फिर bitcoin का बॉटम आया 2019-20 के अंदर, फिर हमने 2021 के अंदर पीक करते देखा। और ये देखिएगा, ये रेड चैनल जब होता है तो बॉटम बनाता है और हम इस रेड चैनल से ऊपर अब निकल के आप अगर चार्ट को देखते हो हफ्ते के, तो ये जो indicator है ये ये बताता है कि भैया हम अभी उस ग्रीन चैनल की शुरुआत कर चुके हैं। अब ग्रीन चैनल की शुरुआत अगर आप देखोगे, हिस्टोरिकली कंसीडर करते हो, तो जब भी ये ग्रीन चैनल बना है तो हमने रैली स्टार्ट होते देखी है। तो रैली स्टार्ट हो रही है, ये जो टेम्परेरी आपको दिख रही है ना चीज़ें ऊपर नीचे हज़ार दो हज़ार डॉलर देख रहे हो, तो शॉर्ट टर्म वालों के लिए तो बहुत जो है इंटरेस्टिंग, लेकिन लॉन्ग टर्म वालों को तो बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अगर इस चैनल को भी कंसीडर करते हैं तो कहीं ना कहीं ये लगता है। और आप देखो इसकी मिडल लाइन को ये अभी सपोर्ट यहाँ मिल रही है, इसका जो मिडल बैंड की अगर चैनल को देखोगे, लाइन को देखोगे तो वहाँ लगातार इसको सपोर्ट मिल रही है। और अगर इस चीज़ को कंसीडर करते हो तो यहाँ पर हम शुरुआत कर चुके हैं एक रैली की और हम पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार डॉलर जा चुके हैं। और थोड़ा टाइम अगर आप दोगे, यानी कि आप कह लीजिए कि हम सही ट्रैक पे हैं और दोबारे रेड नहीं हुआ। वीकली कैंडल के अंदर देखते हो तो ये बैंड दोबारे कभी शॉर्ट टर्म टर्म के बाद ग्रीन में होने के बाद रेड नहीं हुआ है। यानी कि ये जो आपको हज़ार दो हज़ार डॉलर की फ्लक्चुएशन कर रही है ना, तो बड़ी पिक्चर के अंदर इसका कोई खास फर्क नहीं पड़ता है, ध्यान रखिएगा, कहने का मतलब ये है। अब हाल्विंग आनी है, हाल्विंग होनी है, ध्यान रखिएगा। हाल्विंग से पहले अगर इस बैंड को देखते हो, अगर 2020 के अंदर कोरोना आ गया था उसकी वजह से हमने क्रैश देखा था, लेकिन उसके बाद एकदम से रिकवर कर गया था इस बैंड के अंदर भी, तो ध्यान रखिएगा उस टाइम पे भी ये ग्रीन चैनल के अंदर ही दिखा रहा था। ध्यान रखिएगा, अगर ये अगर पाँच दस बीस परसेंट ऊपर नीचे हो जाए तो परेशान नहीं होना, इससे बड़ी पिक्चर के अंदर कोई खास फर्क नहीं पड़ता। और हाल्विंग तक उम्मीद की जा रही है, इस बैंड के हिसाब से भी देखता हूं तो हमें लगता है कि हम पैंतालीस से पचास हज़ार डॉलर यहाँ लगता दिख सकते हैं और उसके बाद हो सकता है अगले छः महीने के अंदर ये पैंतालीस से पचास हज़ार डॉलर जाए, फिर थोड़ा करेक्ट हो और फिर पैंतीस चालीस हज़ार डॉलर के आसपास आने के बाद शायद एक मौका दे और फिर हमें ये एक बड़ी रैली के अंदर देखने को मिले, जो कि हमें लगभग जो हमारी एस्टिमेशन है डेढ़ लाख डॉलर तक ले जा सकती है। आपको क्या लगता है, क्या ये इंटरेस्टिंग नहीं है? अगर आप बड़ी पिक्चर को देखते हो तो थोड़ी आंखें खुलती हैं कि नहीं खुलती हैं? अगर नहीं खुलती हैं तो मैं आपकी आंखें खोलने के लिए एक और चार्ट बता दूं। शॉर्ट टर्म वालों के दिल धुक धुक कर रहे हैं, धुक धुक, पता नहीं क्या हो जाएगा, पच्चीस हज़ार डॉलर आ जाएगा, बीस हज़ार डॉलर आ जाएगा, उसकी बात भी मैं करूंगा। लेकिन अगर मैं देखता हूं लॉन्ग टर्म होल्डर्स की होल्डिंग, लॉन्ग टर्म होल्डर्स जो दो चार पाँच साल होल्ड करते हैं वो बढ़ रही है। वो जो है कहीं ना कहीं आप देखो आज की डेट में 2010 से अगर कंसीडर करते हैं तो अपने ऑल टाइम हाई पे है। यानी कि बड़े लोगों को जो लॉन्ग टर्म होल्डर्स हैं उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, bitcoin पंद्रह हज़ार पे है, bitcoin बीस हज़ार डॉलर पे है, पच्चीस हज़ार डॉलर पे है। और हमारा दिल हर पंद्रह मिनट की कैंडल को देख के धुक धुक होनी शुरू हो जाती है। अब भैया डिसाइड आपको करना है, मेरा काम है पिक्चर को आपको दिखाना कि बड़ी पिक्चर के अंदर क्या है। अब छोटी पिक्चर देखते हैं, आह, पिक्चर देखोगे तो आपको आइडिया लगता है। यहाँ पे सत्ताईस हज़ार डॉलर हमारे हिसाब से सपोर्ट होनी चाहिए थी, वहाँ इसको सपोर्ट नहीं मिली, लेकिन हमारे हिसाब से सपोर्ट है क्योंकि हम बात कर रहे थे मंथली कैंडल की। ये जो ग्रीन लाइन आपको दिख रही है वो है सत्ताईस हज़ार डॉलर पचास मंथ मूविंग एवरेज। अब मंथली क्लोजिंग इसके नीचे होती है तो टेंशन में हो सकती है, लेकिन हमें नहीं लगता मंथली क्लोजिंग इससे नीचे होगी। यहाँ पर अभी अगर डे कैंडल के अंदर देखते हो पचास डे मूविंग एवरेज जो कि लगभग छब्बीस हज़ार छः सौ डॉलर आती है, वो इसके लिए इमीडिएट सपोर्ट है।
तो यहाँ से हमें ये बाउंस बैक करता दिख रहा है। अगर यहाँ से ये बाउंस बैक करता है तो शॉर्ट टर्म में हो सकता है सत्ताईस हज़ार डॉलर पे थोड़ा सा फ्लक्चुएट करते दिखे। अगर इसके ऊपर आ जाएगा तो सब ठीक है, यानी कि इन शॉर्ट इस रेंज के अंदर आपकी एंट्री, जैसा हमने आपको पहले बताया था पिछले हफ्ते दस दिन की वीडियो से बता रहे हैं, स्ट्रेटजी ऐसी बनाओ कि इसके अंदर आप एंट्री लो, सत्ताईस हज़ार डॉलर के नीचे आ रहा है तो एक एंट्री बन सकती है, और गलती से पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास आ जाए तो भैया बिल्कुल भी मिस नहीं करना, ध्यान रखिएगा, समझ लीजिएगा, शायद ये आपके लिए एक आखिरी अपॉर्चुनिटी हो। अगर बड़े पिक्चर के लिए देख रहे हो, थोड़ा लंबा होल्ड कर सको, और शॉर्ट टर्म में देख रहे हो तो आपको पता ही है पच्चीस हज़ार डॉलर पे अगर ये आता है या इस लेवल पे आता है तो यहाँ से बाउंस होने के चांसेस दोनों लेवल पे होते हैं। अगर यहाँ से नीचे जाता है तो और पच्चीस हज़ार डॉलर पे आता है तो यहाँ पे एवरेज भी आप कर सकते हो। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। और इमीडिएट रेजिस्टेंस वो है ही अट्ठाईस हज़ार डॉलर, जब तक इसके ऊपर क्लोज नहीं करता तो हमें थोड़ा सा यहाँ पे तीस इकतीस हज़ार डॉलर के लिए जद्दोजहद करता bitcoin दिखेगा। लेकिन अभी अक्टूबर के अंदर हम पहले दस दिन ही देखे हैं, अभी तो खेल बाकी है, बीस दिन के अंदर बहुत कुछ होना है। अगर ये जो इश्यूज निकल के आए, सिचुएशन निकल के आई, ये सारी जो न्यूज़ निकल के आई, अगर ये नहीं होती तो शायद हमें bitcoin यहाँ इस रेट पे ना दिखता, अट्ठाईस हज़ार डॉलर के ऊपर दिखता और अट्ठाईस हज़ार डॉलर के ऊपर यानी कि सही ट्रैक पे दिखता। तो ये शॉर्ट टर्म में थोड़ी फ्लक्चुएशन से हमें परेशान नहीं होना है। एंट्री कहाँ बनानी है मैंने आपको बता ही दिया। एक और सवाल हमारे कमेंट में था, मुझे लगा इसका जवाब देना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों ने बोला कि बुल रन आने से पहले एक करेक्शन आती है, बिल्कुल आती है, मैं एग्री करता हूँ, लेकिन वो कहीं ना कहीं एक पीक बनाने के आसपास आती है और अभी हमें लगता है मिनी बुल रन का वो पीक नहीं आया है। जैसा हमने आपको शुरुआत में बताया, हमें लगता है पैंतालीस पचास हज़ार डॉलर तक जाएगा और उसके बाद करेक्ट हाल्विंग के बाद या हाल्विंग से पहले देखने को मिल सकता है, लेकिन हाल्विंग से पहले ये पैंतालीस से पचास हज़ार डॉलर जाना चाहिए, जो हिस्टोरिकली डाटा कहता है। उसके बाद ये करेक्ट होता दिख सकता है और फिर पैंतीस चालीस हज़ार डॉलर तक ये आ सकता है। लेकिन क्या ये बीस हज़ार डॉलर आ सकता है? हमारे हिसाब से पच्चीस हज़ार डॉलर से नीचे हमें नहीं लगता पर्सनली ये आ सकता है, अगर कुछ बड़ा कांड ना निकल के आए। इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूँ अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और आपको हमारी बातें समझ में आ रही हैं तो शेयर करिए ताकि बहुत सारे लोगों तक पहुँचे कि यहाँ पे सिचुएशन क्या चल रही है और हम कहाँ सोचते हैं और हमें किस तरीके से, किस नज़रिए से शॉर्ट टर्म में सोचना चाहिए और लॉन्ग टर्म में सोचना चाहिए। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल है कि bitcoin में मैं होल्ड नहीं करता, मुझे बार-बार bitcoin के बारे में मत बताओ, मैं तो ऑल्ट COINS के अंदर हूँ और ऑल्ट COINS के अंदर भी दो कैटेगरी हैं, एक जो बड़े ऑल्ट COINS के अंदर होते हैं वो फिर भी राहत की सांस ले रहे होते हैं, एक जो छोटे कॉइन के अंदर होते हैं वो भगवान भरोसे होते हैं, वो पंप डंप के भरोसे होते हैं। मैं उनकी बात नहीं करूंगा, मैं अभी बात कर रहा हूं जो बड़े COINS हैं। बड़े COINS के अंदर इथीरियम आता है। अब इथीरियम का क्या खेल है, इथीरियम के बारे में समझते हैं। तीन चार दिन पहले एक न्यूज़ निकल के आई, जो उसके फाउंडर है विटालिक, उन्होंने अपने इथीरियम बेचने शुरू कर दिए हैं।
अब यहाँ पर आप समझिएगा, जो तीन साढ़े तीन लाख इथीरियम होल्ड करके बैठे हों और उनमें से दो तीन हज़ार अगर इथीरियम बेच दें तो कोई फ़र्क पड़ेगा? अरे भैया वो भी इंसान है, खर्चे पानी के लिए चाहिए होता है। और उनका बाद में स्टेटमेंट निकल के आई कि डेवलपमेंट के लिए आगे हमें ज़रूरत थी तो हमने दो तीन मिलियन डॉलर्स के इथीरियम बेच दिए। इसमें क्या हर्ज हुआ भैया? लेकिन इस पे बात का बतंगड़ बना के लोगों ने पैनिक क्रिएट करना शुरू कर दिया। लेकिन यहाँ पर इथीरियम के अगर चार्ट को देखते हैं तो 200 और या 50 या 50 दोनों की बात करता हूँ, मंथली और वीकली के अंदर कहीं ना कहीं उसके नीचे इसने क्लोज किया है, तो रेजिस्टेंस यहाँ पर है। अगर हम देखते हैं तो साढ़े पंद्रह सौ या पंद्रह सौ तीस डॉलर के आसपास, बीस डॉलर के आसपास एक एंट्री बन सकती है। एग्जैक्टली आपको बताऊं, अगर पंद्रह सौ तीस डॉलर के आसपास आ जाए तो आप एंट्री बना लीजिएगा, एक अच्छी एंट्री का आपको यहाँ मौका दे रहा है। अगर यहाँ नहीं टिकता तो तेरह सौ पिछहत्तर, तो दो लेवल पे यहाँ एंट्री बनाई जा सकती है। अगर आप लंबे समय के लिए देख रहे हो और शॉर्ट टर्म में भी देख रहे हो तो यहाँ पे थोड़ा सा खेल किया जा सकता है, इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है। लेकिन अगर ये यहाँ से बाउंस करता है तो इसको इमीडिएटली साढ़े सोलह सौ से सत्रह सौ डॉलर के आसपास रेजिस्टेंस मिलती है। मैटिक की बात करते हैं। अब मैटिक के अंदर ध्यान रखो कि कुछ बॉटम्स होते हैं, कुछ लेवल्स होते हैं जो बहुत ही स्ट्रांग निकल के आते हैं और जो हमें भी कंसीडर करना चाहिए। और इस टाइम पे मैटिक के लिए वही लेवल है, आधा डॉलर। आधे डॉलर पे बार बार अगर वीकली कैंडल बड़े टाइम फ्रेम में देखते हो, 2020-21 से देखते हो, तो ये एक सपोर्ट का काम या एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। तो अभी ध्यान रखिएगा कि अगर ये आधे डॉलर पे है तो एक एंट्री बनाई जा सकती है, कोई डाउट नहीं है। यहाँ से अगर फ्लक्चुएट करके थोड़ा सा पाँच दस परसेंट टूट जाए तो परेशान नहीं होना, लेकिन यहाँ से बाउंस बैक करने के चांसेस ज़्यादा हैं। परसेंटेज वाइज देखें तो अस्सी परसेंट चांस है यहाँ से बाउंस बैक करने के, और थोड़ा टाइम दे सको तो हमें लगता है कि यहाँ पे ये ए, अगले छः महीने के अंदर एक डेढ़ डॉलर भी आपको देखने को मिल सकता है। बस थोड़ा सा पेशेंस दिखाने की यहाँ ज़रूरत है। Cardano ADA की बात करें, जो सिचुएशन मैटिक के साथ है वही Cardano के साथ में है। इस टाइम पे इसको सपोर्ट मिल रही है लगभग zero point two four two five dollar. यहाँ पे मैट Cardano के अंदर भी एंट्री बनती है अगर आप होल्ड कर सको। ध्यान रखिएगा बड़े COINS हैं, ज़्यादा मोमेंटम इनके अंदर शॉर्ट टर्म में नहीं देखने को मिलती है, लेकिन जब रैली आती है तो ये भी रेस के घोड़े बन जाते हैं। तो यहाँ पे एंट्री बनाई जा सकती है, लेकिन अगर ये सपोर्ट टूटती है तो ये हो सकता है 0.2 डॉलर्स तक आ जाए, जिसके हमें चांसेस नहीं लग रहे हैं। Bitcoin पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास आता है तो हो सकता है इसके अंदर दो, पाँच, दस, पंद्रह परसेंट की गिरावट देखने को मिले, लेकिन अगर यहाँ से बाउंस बैक करें तो चांसेस पूरे ज़्यादा हैं और हमें भी लगता है यहाँ से ये हंड्रेड परसेंट से टू हंड्रेड परसेंट का पोटेंशियल रखता है अगले छः महीने के अंदर। अब बात करते हैं दोस्तों डॉट की। डॉट के अंदर सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट लोगों को हो रही है, बहुत सारे लोग होल्ड कर रहे हैं, लेकिन आपको बता दूं ये जिस लेवल पे है 3.5 डॉलर से नीचे हमें तो नहीं लगता कि ये जा सकता है। हो सकता है एक विक बन जाए, लेकिन इससे नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर इसकी हिस्टोरिकली भी देखते हैं जब से ये आया है तब से हमने इसके पंप होने के बाद इससे नीचे नहीं देखा।
तो कह लीजिए इसकी एक बड़ी सपोर्ट यहाँ पर है। अगर साढ़े तीन डॉलर पे शायद एक लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी हो सकती है। ये अनलॉक का प्रेशर ना होता तो शायद हमें डॉट यहाँ पे ना देखने को मिलता। चीज़ें इसके अंदर हो रही हैं, सब कुछ बढ़ रहा है, ट्रांजैक्शन बढ़ रही है, पैराचेन के ऊपर सारा बहुत सारी चीज़ें वर्क कर रही हैं, बहुत सारी चीज़ें टीम एक्टिविटी कर रही है, लेकिन फिर भी हमें प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा, शायद एक लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी है इसके अंदर एंट्री बनाने की, और अगर आप लंबे समय के लिए होल्ड कर पाओ तो यहाँ से फाइव टेन एक्स आपको अगली रैली के अंदर देखने को मिल सकता है, इस पर भी ध्यान रखिएगा। डॉज कॉइन की बात करें, वही बात है, ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव डॉलर के आसपास, zero point zero five five dollar के आसपास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है यहाँ पे। इसके अंदर भी, यानी कि जितने भी बड़े कॉइन्स हैं, bitcoin तो अपने बॉटम से बहुत ऊपर है, लेकिन जितने भी बड़े कॉइन्स हैं, इथीरियम भी अपने बॉटम से ऊपर है, हज़ार डॉलर के आसपास बॉटम था, लेकिन जो बाकी के कॉइन हैं वो अपने बॉटम को टेस्ट करते दिख रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये जो कॉइन्स हैं एक अपॉर्चुनिटी हैं, बस हमें यहाँ पे थोड़ा सा दिलेर बन के या थोड़ा सा अपना मन पक्का करके, अपने फाइनेंसेस को देख के, अपनी रिसर्च करके ध्यान रखना है और अपना रिस्क कवर करके ध्यान रखना है कि हम एंट्री यहाँ बनाएं तो एक बड़ी अपॉर्चुनिटी थोड़े पाँच तीन से छः महीने के अंदर देखने को मिल सकती है। और डॉज कॉइन के अंदर भी हमें ये दिखती है, और डॉज कॉइन के अंदर अगर इस रेट पे आता है या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव डॉलर के आसपास मिल जाए तो बहुत पॉसिबिलिटी है कि आपको ये पचास से सौ परसेंट अगले छः महीने के अंदर, तीन से छः महीने के अंदर ये एक शॉर्ट टर्म में भी बाउंस आपको देखने को मिले, जो बीस पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट आपको बना के दे दे। लेकिन ध्यान रखना, हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है, लेकिन हमारा काम है जो हमें लगता है, जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है वो आपके साथ शेयर करते रहें। बाकी आप अपनी रिसर्च ज़रूर करिए और इन्वेस्टमेंट उतना कीजिए कि रातों की नींद ना उड़े, और हमेशा पोर्टफोलियो को अपने डाइवर्सिफाई करके चलिए, ताकि, क्योंकि कई लोग क्या करते हैं कि एक ही जगह लगा देंगे या crypto के अंदर ही लगा देंगे तो फिर टेंशन में आ जाते हैं। ऐसी गलतियां मत करो जो आपकी नींद उड़ाए और रातों की नींद ख़राब करे और आपको मेंटली परेशान होना शुरू हो जाओ। इस चीज़ का आपने ज़रूर ध्यान रखना है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। हमारा कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल ना भूलिए। ट्विटर, Telegram को फॉलो कर लीजिए, ये जो चार्ट्स हैं मैं वहाँ पे भी डाल दूंगा ताकि आप उसका फ़ायदा उठा पाओ। अभी के लिए विदा लेता हूँ, लेकिन ध्यान रखिए बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश करें, उससे भी आप बच पाओगे अगर नीचे के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से हमें फॉलो करोगे। अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।